नमस्कार दोस्तों, न्यू लाइफ क्लासेस में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। मोर्योत्तर काल का यह दूसरा भाग है जिसमें आज हम हिन्द यूनानी, शक और पह्लव और कुषाण वंश के बारे में बात करेंगे। इसमें बेस्ट क्वेश्चंस इससे चूज किए गए हैं जो कि पूर्व में सभी एग्जाम्स में पूछे हुए क्वेश्चन हैं और साथ ही साथ भविष्य में भी आने की संभावना है। आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, साथ ही चाहे वह एसएससी का एग्जाम हो, चाहे रेलवे के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो आप, चाहे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, यह सभी एग्जाम्स के लिए पर्याप्त क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए, इससे पहले हमने मौर्योत्तर काल का भाग वन भी कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिए। उसमें मैंने आपको सातवाहन वंश, चेदी वंश, साथ ही साथ आपको मैंने शुंग वंश के बारे में कराया है, वाकाटक वंश भी हमने पढ़ लिया है। ठीक है, तो आपको मैं यह कहना चाहूँगा कि आप पहले उस वीडियो को ज़रूर देख लें। तो मौर्योत्तर काल का यह दूसरा भाग चलिए हम लोग शुरू करते हैं। इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं हिन्द यूनानी से, साथ ही साथ कुषाण वंश से क्वेश्चन बनते हैं और शक वंश से भी क्वेश्चन बनते हैं। पल्लव वंश उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसको भी हम लोगों को पढ़ना ही है। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले हम लोग हिंद यवन शासकों के बारे में जान लेते हैं, इससे क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मौर्योत्तर काल की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या मानी जाती है? मौर्योत्तर काल की सबसे महत्वपूर्ण घटना बैक्ट्रिया के यवनों का आक्रमण माना जाता है। बैक्ट्रिया एक जगह है, वहाँ के यवनों ने आक्रमण किया था मौर्योत्तर काल में। मौर्योत्तर काल यानी मौर्यों के बाद, मौर्यों में सबसे अंतिम शासक जो था वह था बृहद्रथ। ठीक है, और बृहद्रथ के बृहद्रथ की हत्या करके आपको पता होगा पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी। तो वही मौर्यों के बाद मौर्योत्तर काल माना जाता है, मौर्य वंश के बाद। और उसकी सबसे महत्वपूर्ण घटना थी मौर्योत्तर काल में कि बैक्ट्रिया के यवनों ने आक्रमण कर दिया था भारत में। अगला क्वेश्चन है, सेल्यूकस द्वारा स्थापित पश्चिमी और मध्य एशिया की विशाल साम्राज्य को उसके किस उत्तराधिकारी ने अक्षुण्ण बनाए रखा? तो सेल्यूकस का उत्तराधिकारी हुआ एंटियोकस प्रथम, और इसने जो भी साम्राज्य था एशिया का विशाल साम्राज्य उसको अक्षुण्ण बनाए रखा, जयस्तस बनाए रखा। ठीक है, सेल्यूकस का उत्तराधिकारी एंटियोकस प्रथम, इसको आप लोग ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक्टीरिया के बैक्टीरिया रहेगा, ठीक है, बैक्टीरिया के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? डियोटोट्स प्रथम ने। अगला क्वेश्चन है, भारत पर सबसे पहले आक्रमण बैक्टीरिया के किस शासक ने किया था? डेमेट्रियस प्रथम ने। मिनांडर ने किससे बौद्ध धर्म की दीक्षा प्राप्त की? तो मिनांडर बहुत ही प्रसिद्ध शासक था यवन का, ठीक है, और यह इसकी इसने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी नागसेन से। नागसेन जो है वह बौद्ध भिक्षु था और इसके साथ एक संवाद भी है जो कि मिलिंद पन्हो नामक पुस्तक में वर्णित है। तो मिलिंद पन्हो नामक पुस्तक में नागसेन और मिनांडर का मिनांडर का ठीक है, जो संवाद है उसको वर्णित किया गया है। तो यह पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको अभी हम लोग क्वेश्चन में देखेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन आ भी गया है, ठीक है। मिनांडर एवं नागसेन के मध्य संवाद एक पुस्तक के रूप में संग्रहित है, उस पुस्तक का नाम क्या है? तो मिलिंद पन्हो, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसके द्वारा जारी किए गए? हिंद यूनानियों के द्वारा सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए गए, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन यह पूछा गया है कि सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए, तो हिंद यूनानियों ने। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, देखिए बहुत तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको क्वेश्चन अच्छे से समझना है, उसके बाद आंसर देना है। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए, तो वह है हिंद यूनानियों के द्वारा। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत सोने के शुद्ध सिक्के सर्वाधिक मात्रा में किसने जारी किए, तो वह कुषाण वंश के शासकों ने जारी किए, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं उस तरीके से आप लोग आंसर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद यूनानी शासकों ने भारत के पश्चिमी सीमा प्रांत में यूनान की किस प्राचीन कला का प्रचलन कराया, तो वह था हेलेनिस्टिक आर्ट। अगला क्वेश्चन है, भारत में हेलेनिस्टिक आर्ट का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण, सबसे अच्छा उदाहरण क्या है? तो गांधार कला। और गांधार कला जो था वह भारतीय एवं यूनानी शैली का मिश्रण था, ठीक है। तो यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, यवन साम्राज्य की दूसरी शाखा यूक्रेटाइट्स वंश की राजधानी क्या थी? तो तक्षशिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेमेट्रियस प्रथम ने एक सौ तिरासी ईसा पूर्व में पंजाब के कुछ क्षेत्र को जीतकर अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? साकल। साकल राजधानी बनाई थी डेमेट्रियस प्रथम ने। अगला क्वेश्चन है, हिंद यूनानी शासक जिसने भारतीय राजाओं की उपाधि धारण की और यूनानी और खरोष्टी लिपियों वाले सिक्के चलाए, तो वह था डेमेट्रियस प्रथम, जिसने यूनानी और खरोष्टी लिपि वाले सिक्के चलाए। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हिंद यूनानी शासकों में सबसे अधिक विख्यात शासक कौन था? तो यह था मिनांडर। मिनांडर ने बौद्ध धर्म की दीक्षा भी ली थी। किससे ली थी? तो मैंने आपको बता दिया, नागसेन से। अगला क्वेश्चन है, मिनांडर के शासनकाल में शिक्षा एवं व्यापार का प्रमुख केंद्र था साकल, जो कि सियालकोट में है आधुनिक। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध साहित्यों में मिनांडर को किस नाम से जाना जाता है? मिलिंद के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूक्रेटाइटिस वंश के किस शासक ने अपने राजदूत हेलियोडोरस को शुंग शासक भागभद्र के विदिशा दरबार में भेजा था? तो वह था एंटलियाकस। अगला क्वेश्चन, किसने विदिशा में गरुड़ स्तंभ स्थापित कराकर उस पर वासुदेव का नाम अंकित कराया था? तो वह था हेलियोडोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूक्रेटाइडिस वंश का अंतिम यवन शासक कौन था? तो वह था हर्मियस।
अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस यूनानी शासक के कुछ सिक्कों पर ऊपर कुषाण वंश के प्रथम शासक कुजूल कडफिसियस का उत्कीर्ण है, मतलब उसका अंकन है, तो वह था हर्मियस। हर्मियस ने कुछ ऐसे सिक्के चलाए थे जिस पर कुषाण वंश की जो स्थापना किए थे प्रथम शासक वह थे कुजूल कडफिसियस, उनका नाम अंकित था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सप्ताह में सात दिनों का विभाजन, ग्रहों के नाम, नक्षत्र के अनुसार भविष्य बताने की कला भारतीयों ने कहाँ से सीखी थी? तो वह सीखी थी यूनानियों से। ठीक है, जब यूनानी भारत आए थे तो कुछ बातें यूनानियों से भारतीयों ने सीखी थी और कुछ बातें भारतीयों से यूनानियों ने भी सीखी थी। जब दो सभ्यताओं का संगम होता है, मिलन होता है, तो ज्ञान कुछ वहाँ की सभ्यता वाले यहाँ की सभ्यता से भी सीखते हैं। ठीक है, मिलन होता है जब सभ्यताओं का तो ज्ञान का आदान प्रदान होता है। ठीक है, तो सप्ताह में जो सात दिनों का विभाजन, ग्रहों का नाम, नक्षत्र के अनुसार भविष्य बताने की जो कला है वह भारतीयों ने यूनानियों से सीखी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, शक आक्रमण के बारे में हम लोग देखते हैं कि यहाँ से क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं। तो यूनानियों के बाद भारत में किसका आक्रमण हुआ था? तो यूनानियों के बाद भारत में शकों का आक्रमण हुआ था। शकों की कुल कितनी शाखाएं थी? पांच शाखाएं थी, जिसमें से चार शाखाएं जो हैं भारत में थी और एक अफगानिस्तान में था। तो चार शाखाएं कौन-कौन से थे देख लेते हैं हम लोग। भारत के शक शासक स्वयं को क्षत्रप कहते थे, यानी कि गवर्नर। ठीक है, तो क्षत्रप या गवर्नर कहते थे अपने आप को। ठीक है, तो तक्षशिला शासक का जो प्रथम शासक था, तक्षशिला शाखा भारत में जो थी, उसका प्रथम शासक क्या था? तो वह था मोग या मोह। मथुरा एक शाखा थी। ठीक है, चार शाखाएं भारत में थी, कुल तो पांच शाखाएं थी, लेकिन चार शाखाएं भारत में थी। तो मथुरा शासक का जो प्रथम शासक था वह था राजुल। उज्जैन शाखा का प्रथम शासक था चष्टन और नासिक का प्रथम शासक था भूमक। ठीक है, भूमक। तो यह चार शाखाएं भारत में थी और एक अफगानिस्तान में था। और आपको यह भी ध्यान देना है कि तक्षशिला और मथुरा को उत्तरापथ क्षत्रप कहते थे। ठीक है, उत्तरी क्षत्रप कहते थे शक शासक को। और उज्जैन और नासिक जो था वह पश्चिमोत्तर क्षत्रप कहे जाते थे शक के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शक शासक को गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय ने पराजित करके चांदी के सिक्के चलाए थे? तो वह शक शासक था रुद्र सिंह द्वितीय, जिसको कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने, जिसने कि विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की थी, बहुत ही महान शासक था गुप्त वंश का। ठीक है, इसने रुद्र सिंह द्वितीय को पराजित करके चांदी के सिक्के चलाए थे। अगला क्वेश्चन है, अंठावन ईसा पूर्व में कहाँ के स्थानीय राजा ने शकों को पराजित करके खदेड़ा था और विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? तो वह उज्जैन के राजा थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शकों पर विजय के उपलक्ष्य में अंठावन ईसा पूर्व में एक नया संवत चलाया गया था, वह था विक्रम संवत। शक मूलतः किस क्षेत्र के निवासी थे? तो शक जो थे वह मध्य एशिया के निवासी थे। अगला क्वेश्चन है, शक शासकों में सबसे प्रतापी शासक था रूद्रदामन। अगर शकों से क्वेश्चन आता है तो रूद्रदामन के बारे में जरूर पूछा जाता है, क्योंकि इसने ही सुदर्शन झील का पुनरुद्धार भी किया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट शासक था रूद्रदामन। कटियावाड़ की सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किस शक शासक ने किया था? रूद्रदामन ने। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है। रूद्रदामन की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? जूनागढ़ अभिलेख। जूनागढ़ अभिलेख से हमें रूद्रदामन के बारे में जानकारी मिलती है। रूद्रदामन द्वारा संस्कृत भाषा में जारी किया गया सबसे लंबा अभिलेख कौन है? गिरनार का अभिलेख। गिरनार अभिलेख जो है संस्कृत भाषा में जारी किया गया है और यह सबसे लंबा अभिलेख है संस्कृत भाषा में। इससे पहले जितने भी अभिलेख थे वह प्राकृत भाषा में ही मूलतः हमें मिलते हैं और यह पहला अभिलेख था जो संस्कृत भाषा में मिला है। तो इससे पता चलता है कि रूद्रदामन संस्कृत भाषा से कितना प्रेम करता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन पल्लव के बारे में हम जानते हैं। पल्लव वंश से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है पल्लव वंश से, भारत का प्रथम पार्थियन शासक कौन था? वह था माउस। भारत में पार्थियन साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? मिथ्रोडेटस प्रथम को। भारत में पार्थियन साम्राज्य का सबसे प्रसिद्ध शासक गोंडोफर्नीज था, जो कि 20 ईस्वी से 41 ईस्वी तक इसने शासन किया। किसके शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया था? गोंडोफर्नीज के ही टाइम में ईसाई धर्म प्रचारक जो सेंट थॉमस थे वह भारत आए थे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यह शासक था गोंडोफर्नीज। इसी के टाइम में जिसने कि 20 ईस्वी से 41 ईस्वी तक भारत में शासन किया। ईसाई धर्म के प्रचारक थे सेंट थॉमस, वह भारत आए थे। गोंडोफर्नीज की राजधानी क्या थी? तक्षशिला। कुषाण वंश जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट वंश है, कुषाण वंश के शासक कनिष्क ने ही सिल्क रोड पर अपना अधिकार किया था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यह वंश है, इससे क्वेश्चन जरूर बनते हैं। चलिए देखते हैं इससे क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन, कुषाण मध्य एशिया की किस जाति से संबंधित थे? तो यह थी यूची जनजाति। यूची जाति से संबंधित थे कुषाण वंश के। अगर कुषाण की जाति पूछी जाए तो वह थी यूची। अगला क्वेश्चन, भारत के पश्चिमोत्तर प्रदेश में सबसे पहले किस कुषाण शासक ने आक्रमण किया? कुजूल कटफिसियस, जिसने कि 15 से लेकर के पैंसठ ईस्वी तक भारत में शासन किया।
पश्चिम उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुडुल कडफिसियस ने किस धातु के सिक्के चलाए? तांबे के सिक्के चलाए, जो कि कुषाण वंश के शासक था कुडुल कडफिसियस, यह संस्थापक था, ठीक है, कुषाण वंश का संस्थापक कुजुल कडफिसियस, जिसने कि तांबे के सिक्के चलाए। और कुजुल कडफिसियस के बाद गद्दी पर कौन बैठा? बीम कडफिसियस। बीम कडफिसियस के सिक्कों पर कौन सी लिपि प्रयोग की गई? एक ओर यूनानी और दूसरी ओर खरोष्टी लिपि। तो इसने दो तरह की लिपियों के सिक्के चलाए, एक तरफ यूनानी लिपि और दूसरी तरफ खरोष्टी लिपि। अगला क्वेश्चन हमारा है, बुद्ध की प्रथम मूर्ति का निर्माण किस कला शैली के अंतर्गत हुआ? मथुरा कला शैली। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? महायान। आपको पता होगा कनिष्क के ही टाइम में बौद्ध सभा का आयोजन हुआ था, चौथी बौद्ध सभा, ठीक है। और बौद्ध धर्म जो है दो भागों में बट गया था, हीनयान और महायान। तो बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म की महायान शाखा का यह अनुयायी था कनिष्क, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनिष्क द्वारा किस नए नगर की स्थापना की गई? तो इसने कश्मीर में कनिष्कपुर और तक्षशिला में सिरकप नामक नगर की स्थापना की। सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किस वंश के शासकों द्वारा जारी किए गए? कुषाण वंश के शासकों के द्वारा ही शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए गए। अगला क्वेश्चन, सबसे ज्यादा तांबा के सिक्के किसके द्वारा चलाए गए? कुषाण वंश के शासकों के द्वारा ही तांबे के सिक्के सबसे ज्यादा चलाए गए, ठीक है। नागार्जुन ने किस पुस्तक में सापेक्षता का सिद्धांत प्रस्तुत किया था? माध्यमिक सूत्र में। देखिए, जो आइंस्टीन थे उन्होंने भी सापेक्षता का सिद्धांत दिया था, जिनके लिए उनको नोबेल प्राइज मिला, ठीक है। लेकिन उससे बहुत समय पहले ही नागार्जुन ने, जो कि कनिष्क के दरबार में रहते थे, ठीक है, उन्होंने सापेक्षता का सिद्धांत प्रस्तुत कर दिया था। इसीलिए नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, कुषाण वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? कनिष्क, जो कि 78 ईस्वी से 105 ईस्वी तक भारत में शासन किया। कुषाण वंश की राजधानी क्या थी? तो प्रथम राजधानी इनकी पेशावर थी और दूसरी राजधानी थी मथुरा। 78 ईस्वी में गद्दी पर बैठने के बाद कनिष्क ने कौन सा संवत चलाया? शक संवत इसने चलाया, जो कि भारत सरकार द्वारा अभी भी काम में लाया जाता है। तो इसने 78 ईस्वी में जब गद्दी पर बैठा तो इसने शक संवत चलाया। अगला क्वेश्चन है, कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? तो यह महायान शाखा का अनुयायी था। यह क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म की चतुर्थ संगत कनिष्क के शासनकाल में कहाँ संपन्न हुई थी? तो बौद्ध धर्म में चार संगत हुई थी, चार सभाएं आयोजित हुई थी। पहला हुआ था अजातशत्रु के टाइम में, जो कि हर्यक वंश का था, बिंबिसार का बेटा। दूसरा अशोक के टाइम पीरियड में हुआ था। तीसरा, सॉरी, दूसरा हुआ था कालाशोक के टाइम में। तीसरा हुआ था अशोक के टाइम में। चौथा हुआ था आपका कनिष्क के टाइम में, ठीक है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा, बौद्ध धर्म की चतुर्थ संगत कनिष्क के शासनकाल में कहाँ आयोजित हुई थी? कुंडलवन में, जो कि कश्मीर में है। कनिष्क के शासनकाल में की किस शैली का जन्म हुआ? गांधार और मथुरा कला शैली का जन्म कनिष्क के शासनकाल में ही हुआ था। अगला क्वेश्चन है, कनिष्क के दरबार में आयुर्वेद के प्रसिद्ध विद्वान कौन थे? चरक जो थे वह कनिष्क के ही दरबार में रहते थे, जो कि आयुर्वेद के प्रसिद्ध विद्वान थे, और इनके द्वारा लिखित पुस्तक भी पूछी जाती है। कनिष्क के ही दरबार में रहते थे यह चरक संहिता नामक पुस्तक इन्हीं के द्वारा ही लिखी गई है। भारत के आइंस्टीन किसे कहा जाता है? नागार्जुन को, ठीक है, क्योंकि इन्होंने भी अपने पुस्तक जो है उसमें सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। अगला क्वेश्चन है, कनिष्क के पुरोहित कौन थे? संघरक्ष। अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म का विश्वकोश किस पुस्तक को कहते हैं? महविभास सूत्र, जिसके रचनाकार वसुमित्र हैं, जो कि कनिष्क के दरबार में रहते थे, उसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहते हैं। अगला क्वेश्चन, बौद्धों की रामायण बुद्ध चरित की रचना किसके द्वारा की गई? अश्वघोष के द्वारा की गई, ठीक है, बुद्ध चरित की रचना। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह पुस्तक पूछी जाती है, इसके रचनाकार अश्वघोष, याद कर लीजिए आप लोग। अगला क्वेश्चन है, कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन था? वासुदेव। वासुदेव कुषाण वंश का अंतिम शासक था। कनिष्क ने चीन से रोम जाने वाले कितने रेशम मार्गों पर अपना नियंत्रण रखा? तीन रेशम मार्गों पर अपना नियंत्रण रखा। तो हमने पढ़ लिया आपका कौन कौन से वंश हमने पढ़े, कुषाण वंश हमने पढ़े, हिन्द यूनानी शासकों के बारे में पढ़े, साथ ही साथ हमने शक शासकों के बारे में भी पढ़ लिए, ठीक है। मौर्योत्तर काल में हमने दो भागों में बांट करके पढ़ा। पहले भाग में हमने जितने भी थे वाकाटक वंश, शक वंश, ठीक है, शुंग वंश हमने पढ़ लिए, और दो दूसरे भागों को भी हमने आसानी से पढ़ लिया है, जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे।